99% हार चुकी थी चैन्नेई की टीन फिर महिंदर सिंग धोनी जब बल्लेबाजी पर आये तो 16 गेंद में 37 रन की पारी खेल डाली जिसको देखने के बाद पूरा विश्व धोनी के नारों से गूंज उठा है उनकी खतरनाक बल्लेबाजी को देख पाकिस्तानी दिगजों ने शांदार रही डेविड वानर ने 52 रन की शांदार पारी खेली तो पृत्वी शौने उसके बाद जब मुश्किल में फंस रही थी दिल्ली कैपिटल्स की टीम को जिम्मा उठाया कप्तान रुशब पंत ने कम बैट के बाद अपना पहला अर्धश तक यहां पर लगाया 32 गेंद में शांदार 51 रन की परी उन्होंने के लिए जिसके चलते दिल्ली ने 191 रन बनाए थे लक्षे का पीछे करने उत्री चेन्ने की शुरुआत आज इस मुकाबले में अच्छी नहीं रही खलील एहमद की शांदार गेंद बाजी यहां पर देखने को मिली उन्होंने पहले गायकवाड को एक रन के स्कोर पर चला की और उसके बाद रविंद्र को दो रैंक के स्कोर पर शुरुआत में तगरा दबाव चेन्ने की टीम के ऊपर बना लिया था दिल्ली की टीम ने लेकिन उसके बाद अजिंक्य रहाने और मिशेल के बीच एक साजिदारी हुई दोनों ने टीम का स्कोर 75 तर पहुचा उसके बाद नीचे 34 रन बनाकर आउट हुए उसके बाद रहने 45 रन बनाकर आउट हुए और 120 रन पर 6 विकेट हो गए थे जब धुनी बल्लेबाजी पर आये तो 23 गेंड में 72 रन जीत के लिए चाहिए थे धुनी ने आकर कुछ शां 24 रन ठोक दिये जिसमें 4 चौके और 3 चके भी शामिल थे उनकी आत्राम बल्लेबाजी को देखने के बाद शाहिद अफरीदी का बड़ा बयान थामने आया है उन्होंने कहा कि धुनी को रिटायर्मेंट वापस ले लेना चाहिए क्योंकि आज भी उनके अंदर मुझे लग चुका हूं आज भी उनकी बल्लेबाजी को मेरा दिल से सलाम वही शोयब अक्तर भी धोनी की बल्लेबाजी को देख पूरी तरह से हैलान रह गए उन्होंने कहा धोनी पहले भी महान थे और आज भी महान है भले ही उम्र कितनी भी बढ़ जाए लेकिन शेर अपनी काबिलिय को कभी भी कमजोर नहीं पढ़ने देता धोनी के साथ भी वही है इंटरनेशन क्रिकेट भले ही उन्होंने छोड़ दिया हो लेकिन आज भी उनके पास वह काबिलियत है कि गेंडबास कापते हुए नजर आ रहे थे मुझे लगता है धोनी जैसा बल्लेबाज अगर टीन इं को दिल खुश हो जाता है आज भी इतनी दबाव वाली स्थिती में धोनी आये थे लेकिन उनकी बल्लेबाजी पर इसका कोई भी असर नहीं देखा गया आकरामक बल्लेबाजी लगता है कि उनके जैसा खिलाडी पाकिस्तान में होना चाहिए पाकिस्तान की टीम कहां से कहां पहुँच जाएगी इस तरह से पाकिस्तान देखकर जो ने धोनी की तारीफ करी वैसे आप सभी उनकी बल्लेबाजी को दस में से कितने नंबर देंगे कमेंट सेक्शन में बताएगा